english में जितने भी modal verbs होते हैं सारे एक ही वीडियो में आपको सीखने को मिलेगा। Can, could, should, would, may, might, must जितने भी होते हैं सब वो वीडियो में आप सीख सकते हैं। तो बिना टाइम वेस्ट के वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले हम सीखने वाले हैं शुड को। अब शुड सीखना है तो शुड के कितने टाइप्स होते हैं वो भी तो सीखने पड़ेंगे। तो इस वीडियो में आपको बेसिक से लेके एडवांस तक should, would, can, could, may, might, must सभी के बेसिक से एडवांस तक आपको सीखने को मिलेगा। अगर इस वीडियो को आपने पूरा देख लिया तो आपको modal verbs में कोई दिक्कत नहीं होगी। आपको मेरी बात पे विश्वास नहीं हो रहा तो इस वीडियो को पूरा देखिए, उसके बाद आपको खुद यकीन हो जाएगा कि जो मैं बोल रही हूँ कि इस वीडियो को देखने के बाद आपको कोई दिक्कत नहीं होगी, वो सच बोल रही हूँ। तो पहले शुड की बात करते हैं। शुड में हम लोग को क्या क्या सीखना है? Should be, should have, should have to, should have had, should have been, should have had to. तो शुड में इतने सारे टाइप्स होते हैं, तो would के, can के, could के, may, might, must कितने सारे यूजेस होंगे। तो सबसे पहले शुड को समझते हैं, शुड होता क्या है। तो शुड का सेंस होता है चाहिए। ये हम बहुत ही कॉमन है, हम अपनी डेली लाइफ में बहुत ही ज़्यादा यूज़ करते हैं। मुझे वो चाहिए, मुझे ये चाहिए, तुम्हें स्कूल जाना चाहिए। ये जनरली हम यूज़ करते हैं किसी को एडवाइस देने या फिर लेने के लिए। जैसे किसी को एडवाइस हम दे रहे हैं कि तुम्हें स्कूल जाना चाहिए, तो एडवाइस दे रहे हैं ना, या फिर हम किसी से एडवाइस लेते हैं क्या मुझे वो कलम खरीदनी चाहिए। तो शुड का यूज आप कब कीजिएगा? जब आपको एडवाइस देनी हो या फिर किसी से एडवाइस लेनी हो। और चाहिए के लिए ना हम ought to का भी यूज करते हैं, लेकिन ought to का यूज हम कब करते हैं? जब अपने से बड़ों के लिए हम यूज करते हैं ना कोई सेंटेंस। मान लीजिए आप किसी स्कूल के टीचर से कोई कन्वर्सेशन कर रहे हैं जिसके सेंटेंस में लास्ट में चाहिए है, तो शिक्षक जो आपके टीचर है वो आपसे बड़े हैं ना, तो उस सेंस में आप ought to का भी यूज कर सकते हैं। शुड का यूज तो कर ही सकते हैं, प्लस ought to का भी यूज आप कर सकते हैं। जैसे कि एग्जाम्पल है आपका, तुम्हें स्कूल जाना चाहिए। अब बच्चों का एडवाइस देते हुए कहते हो ना तुम्हें स्कूल जाना चाहिए, तो हम क्या बोलेंगे? You should go to school, you should go to school, तुम्हें स्कूल जाना चाहिए। आपको ऑफिस जाना चाहिए। मान लीजिए आप बड़े को बोल रहे हैं ना कि आपको ऑफिस जाना चाहिए, तो बड़े अपने से बड़ों की जब बात करेंगे तो आप ought to का यूज करेंगे। अभी मैंने आपको बताया था, तो you ought to go to office, या फिर आप you should go to office भी बोल सकते हैं। अगर आपने कहीं देख लिया कि you ought to go to office है तो आपको कंफ्यूज नहीं होना है, क्योंकि ought to का मतलब भी चाहिए होता है और शुड का मतलब भी चाहिए होता है, तो आपको कंफ्यूज बिल्कुल नहीं होना है। Ought to का यूज हम जनरली अपने से बड़ों के लिए करते हैं और शुड का यूज हम सभी के साथ, घर वालों के साथ, फ्रेंड्स के साथ, सभी के साथ करते हैं।
तो नेक्स्ट है हमारा आपको वहां जाना चाहिए। ये भी हम एडवाइस दे रहे हैं ना कि आपको वहां जाना चाहिए, तो हम बोलेंगे you should go there. You should go there मतलब आपको वहां जाना चाहिए। अब शुड तो क्लियर हो गया। शुड का यूज हम कब करेंगे? जब हमारे सेंटेंस में चाहिए, एडवाइस देना या लेना हो, तब हम शुड का यूज करेंगे। लेकिन अभी शुड का तो बहुत सारे टाइप्स है, बेसिक से एडवांस है, वो भी सब सीखते हैं। तो अब है हमारा शुड बी। अब बी का मतलब होना होता है, ये तो आप लोग बहुत अच्छी तरह से जानते होंगे। तो शुड बी का मतलब होता है होना चाहिए, कोई चीज होना चाहिए। अब ये ध्यान देना, होना, होना चाहिए, इसका सेंस कैसे निकलता है। हम, मैं आपको एक एग्जांपल देती हूँ, आप उस एग्जांपल को ध्यान से सुनिएगा। अगर आपने वो एग्जांपल ध्यान से सुना तो आपको समझ में आ जाएगा कि शुड बी का यूज हम जनरली किस सेंटेंस में करते हैं। मान लीजिए आप और आपके फ्रेंड कहीं से घूम कर घर वापस जा रहे हैं। अब गाड़ी से जा रहे होंगे, पैदल जा रहे होंगे, डजेंट मैटर, वो, वो मैटर नहीं करता, बस आप घर जा रहे हैं। तो रास्ते में आपके फ्रेंड आपसे पूछ रहा है कि तुम्हारा छोटा भाई या तुम्हारी छोटी बहन कहाँ होंगे, तो उस समय आप बोलेंगे कि मेरे छोटे भाई या बहन को घर पर होना चाहिए। होना चाहिए बोल रहे हैं ना, घर पर होना चाहिए, इस या फिर स्कूल में होना चाहिए। तो इस वाले सेंस में ना आप शुड बी का यूज कीजिएगा, जब आपको वो चीज होनी चाहिए। जैसे कि हमारा एग्जाम्पल है, उसे स्कूल में होना चाहिए। हम बता रहे हैं अपने फ्रेंड को कि मेरे भाई को स्कूल में होना चाहिए, तो उसे स्कूल में होना चाहिए के लिए बोलेंगे he should be in school, he should be in school, मतलब इसको स्कूल में होना चाहिए। उसे घर पर होना चाहिए, he should be at home, he should be at home, उसे घर पर होना चाहिए। उसे ऑफिस में होना चाहिए, he should be in the office, he should be in the office, उसे ऑफिस में होना चाहिए। अब शुड बी का यूज हम कैसे करेंगे आपको समझ में आ गया। अब आगे देखते हैं आगे क्या है। अब है हमारा should have been. हम लोगों ने अभी जो शुड बी देखा ना, शुड बी का मतलब होना चाहिए, होना चाहिए का हम जब पास्ट करेंगे कि होना चाहिए था, तब हम should have been का यूज करेंगे, यानी कि शुड बी का पास्ट होता है should have been. जैसे मान लीजिए आपका फ्रेंड आपसे पूछा कि आपका छोटा भाई या बहन कहाँ होंगे, तो आपने बोला था ना उसे घर पे होना चाहिए, लेकिन आप जब घर पहुंचे तो देखिए आपका भाई या बहन नहीं है, तो आप उस वाले सेंस में आप बोलते हो कि श-, उसे घर पे होना चाहिए था लेकिन वो है नहीं, उसे होना चाहिए था लेकिन वो है नहीं। तो इस वाले सेंस में आप should have been का यूज करेंगे कि आप पास्ट में बात कर रहे हैं ना कि उसे स्कूल में होना चाहिए था, should have been in the school मतलब उसे स्कूल में होना चाहिए था। उसे घर पर होना चाहिए था, he should have been at home, he should have been at home. Present में जब हम बात करेंगे ना तब should should be का यूज करेंगे, लेकिन जब हम पास्ट की बात करेंगे कि होना चाहिए था तब हम should have been का यूज करेंगे। अब है should have. Should have का जनरली हम दो तरह के सेंटेंस में कर सकते हैं। एक सेंटेंस है विदाउट वर्ब, पास होना चाहिए, जिसका मीनिंग हो सकता है पास होना चाहिए, चाहे वो आपके पास कार होनी चाहिए या फिर मोबाइल होनी चाहिए, कुछ भी होना चाहिए, तो विदाउट वर्ब होगा।
और एक में वर्ब होगा, चाहिए थी। अब ऐसे तो समझ में नहीं आ रहा कि विदाउट वर्ब क्या होगा, वर्ब क्या होगा। अब एग्जाम्पल हम लोग देखते हैं और भी अच्छे से पता चलेगा। जैसे अगर हम वर्ब चाहिए थी की बात करें तो उसमें कैसे सेंटेंस आएंगे, आपको वहां जाना चाहिए था। चाहिए थी वाले जो आ क्या, यानी कि हम लोग का should have का यूज होगा, चाहिए था तो हम बोलेंगे should have gone there. इसमें हम लोगों ने वर्ब का यूज किया ना, तो वर्ब हम लोगों ने पहले देखा कि वर्ब का यूज होगा, तो you should have gone there मतलब आपको वहां जाना चाहिए था। आपको पढ़ाई करनी चाहिए थी, you should have studied, you should have studied, यानी कि वर्ब का थर्ड फॉर्म यूज हो रहा है यहाँ पर। तो जब आपको किसी को इस तरह की एडवाइस देनी होगी ना कि आपको वहां पढ़ाई करनी चाहिए थी, आपको वहां जाना चाहिए था, तो आप उसमें should have का यूज कर सकते हैं। ये हम लोगों ने वर्ब के साथ चाहिए थी वाला सेंस के लिए किए। अब हमारा should have में और एक सेंस था ना, विदाउट वर्ब पास होनी चाहिए, उसका भी एग्जाम्पल देखते हैं कि उसे कैसे एग्जाम्पल में यूज करते हैं हम। तो should have का हम यूज विदाउट वर्ब पास होना चाहिए वाला सेंस के लिए करते हैं। जैसे कि आपके पास एक बाइक होनी चाहिए, हम बोल रहे हैं ना उसके पास बाइक है नहीं, हम बोल रहे हैं कि आपके पास बाइक होनी चाहिए, you should have a bike. यहाँ इस सेंटेंस में वर्ब का जिक्र नहीं किया हुआ है, यानी कि हम लोगों ने पहले देखा विदाउट वर्ब होगा तो वर्ब का जिक्र तो किया ही नहीं जाएगा, इसलिए हम लोगों ने वर्ब का जिक्र नहीं किया है। तो जब आपको पास होनी चाहिए वाली सेंस बोलना होगा ना कि आपके पास एक बाइक होनी चाहिए, आपके पास पैसे होना चाहिए, आपके पास मोबाइल होने चाहिए, तो आप should have without verb के साथ यूज कीजिएगा। जैसे आपके पास एक बाइक होनी चाहिए, you should have a bike. आपके पास पैसे होने चाहिए, you should have money. इसी तरह से आपके पास मोबाइल होने चाहिए, you should have mobile. तो इस तरह के सेंटेंस आप should have लगाकर अपने सेंटेंस को कंप्लीट कीजिएगा। Should have had, अब हम लोगों ने should have का यूज देखा ना, प्रेजेंट की बात कर रहे थे ना, पास होनी चाहिए, तुम्हारे पास बाइक होनी चाहिए, तो वो प्रेजेंट की बात कर रहे थे। लेकिन अगर हम पास्ट की बात करेंगे कि होनी चाहिए थी, तुम्हारे पास वो होनी चाहिए थी, अभी है नहीं लेकिन तुम्हें तुम्हारे पास वो होनी चाहिए थी, पास्ट की बात करेंगे तब हम should have had का यूज करेंगे। आपको कंफ्यूज नहीं होना, जब आप प्रेजेंट की बात करेंगे कि आपके पास वो होनी चाहिए तब आप should have का यूज करेंगे, और जब आप पास्ट की बात करेंगे कि आपके पास वो होनी चाहिए थी तब आप should have had का यूज करेंगे। क्लियर? जैसे कि एग्जाम्पल है हमारा, आपके पास एक बाइक होनी चाहिए थी। पहले इससे पहले हम लोगों ने एग्जाम्पल देखा ना कि आपके पास एक बाइक होनी चाहिए, प्रेजेंट की बात किए तो, तो हम लोग बोले थे you should have a bike. लेकिन अगर हम पास्ट की बात करेंगे कि आपके पास एक बाइक होनी चाहिए थी तो हम बोलेंगे you should have had a bike, you should have had a bike. जब प्रेजेंट में कोई चीज पास होने की बात करेंगे तो should have का यूज करेंगे, जब पास्ट में कोई बात होनी चाहिए थी बोलेंगे तब should have had का यूज करेंगे।
क्लियर हो गया? अब आगे देखते हैं। Should have to, आपको वहां पर जाना चाहिए। हम एडवाइस देते हैं किसी को कि आपको वहां पर जाना चाहिए, तो हम सिंपली एडवाइस देते हुए क्या बोलेंगे, you should go there. Simple तो हम बोल रहे हैं कि आपको वहां जाना चाहिए, हम एडवाइस दे रहे हैं तो हम बोलेंगे you should go there. Should का यूज भी तो हम लोगों ने सीखा कि एडवाइस देने या लेने के लिए हम लोग शुड का यूज करेंगे, तो हम लोग क्या बोले, वहां आपको वहां जाना चाहिए तो you should go there. आपको वहां पर जाना चाहिए। सेंटेंस में देखिए आपको थोड़ा सा चेंज आएगा कि इसमें हम लोगों ने बोला वा-, आपको वहां पर जाना चाहिए, प्रेजेंट की बात की है, लेकिन सेकेंड सेंटेंस में आपको वहां पर जाना चाहिए था, पास्ट की बात कर दिए, तो बोलेंगे you should have gone there. Past में बात की है ना, इसलिए you should have gone there, sentence change हो गया। लेकिन अगर आपको सेंटेंस में ऐसा हो आपको पढ़ना ही चाहिए, थोड़ा फोर्स पॉसिबिलिटी ज्यादा करके बोल रहे हैं ना कि आपको पढ़ना ही चाहिए, आपको लिखना ही चाहिए, आपको वहां पर जाना ही चाहिए, तो ये वाला जो सेंस आ रहा है ना, आप बोलने से ही समझ में आ रहा है कि आपको पढ़ना ही चाहिए। एडवाइस देते हुए तो हम सिंपल बोलते हैं कि आपको पढ़ना चाहिए, एडवाइस दे रहे हैं ऐसे बोल रहे हैं। Should have to का जो सेंटेंस होगा ना वो इस तरह से होगा, आपको पढ़ना ही चाहिए, आपको वहां जाना ही चाहिए। जैसे हमारा था आपको पढ़ना ही चाहिए तो हम बोलेंगे you should have to study, आपको जाना चाहिए तो you should have to go, आपको करना चाहिए you should have to do. तो आपको जाना चाहिए, करना चाहिए, पढ़ना चाहिए, ही चाहिए हम बोल दे रहे हैं ना, थोड़ा फोर्स देकर बोल रहे हैं ना कि आपको ये काम करना ही चाहिए, तो उसमें should have to का यूज करेंगे। क्लियर? अब आगे देखते हैं। अब है हमारा should have had to, past में कोई चीज करनी ही चाहिए थी। अभी हम लोगों ने should have to का यूज देखा ना, should have to में क्या करना ही चाहिए, प्रेजेंट में बोल रहे थे ना आपको वो काम करना ही चाहिए, आपको पढ़ना ही चाहिए। लेकिन जब वही सेंटेंस को हम पास्ट के लिए यूज करेंगे ना कि आपको पढ़ना ही चाहिए था, should have had to. इस तरह से आपको समझना है कि प्रेजेंट क्या है, पास्ट क्या है। प्रेजेंट में आपको should have to का यूज करना है, लेकिन पास्ट में आपको should have had to का यूज करना है। जैसे कि आपको जाना ही चाहिए था, अगर हम लोग यहाँ पर बोले आपको जाना ही चाहिए, प्रेजेंट की बात करें तो हम बोलेंगे you should have to go. Simple बोलेंगे ना you should have to go, मतलब आपको जाना ही चाहिए। लेकिन अगर हम पास्ट में बात कर दें कि आपको जाना ही चाहिए था, you should have had to go, क्योंकि पास्ट में तो हम लोग को should have had to use करना है, इसीलिए should have had to go. अगर हमें बोलना आपको पढ़ना ही चाहिए था तो बोलेंगे you should have had to study, you should have had to study. तो आपको समझ में आ गया प्रेजेंट में क्या यूज करेंगे, पास्ट में क्या यूज करेंगे। इसी के साथ हम लोग ने शुड के सारे यूजेस को जान लिए, बेसिक से लेके एडवांस तक शुड के सारे यूजेस को जान लिए। अब आते हैं would में। अब शुड के जब बेसिक से एडवांस तक सीखे हैं तो would के भी तो बेसिक से एडवांस तक सीखना पड़ेगा। Would को सीखेंगे, would be को भी सीखेंगे, would have को सीखेंगे, would have to को सीखेंगे, would have been, would have had to.
इन सारे यूजेस को भी सीखेंगे। तो स्टार्ट करते हैं would से। गाइज ये जो would है ना, would बहुत ही कंफ्यूजिंग modal verb है। मोस्ट ऑफ द स्टूडेंट को ये दिक्कत आ जाती है कि would का यूज हम कैसे सेंटेंसेस में करें। तो गाइज would को जानने से पहले हमें विल को जानना पड़ेगा। विल और would में क्या रिश्ता है? तो देखिए जो विल है ना वो फ्यूचर के बारे में बताता है। टेंस में सीखे विल का यूज हम फ्यूचर के लिए करते हैं। तो देखिए जो विल है ना फ्यूचर के बारे में बताता है कि फ्यूचर में कोई कार्य हो रहा होगा, हो चुका होगा या किसी समय में चल रहा होगा। तो हम लोग हम लोग टेंस में सीखते हैं ना, होगा, कोई काम करता होगा, सोता होगा, खाता होता होगा, पीता होगा, तो होगा वाला सेंटेंस में हम लोग समझ जाते हैं कि वो फ्यूचर का है, उसमें विल का यूज करना ही है। तो हम लोग का विल का पास्ट ही would होता है। लेकिन हम फ्यूचर की जो बात है ना वो प्रेजेंट में कैसे करें? अगर आपको फ्यूचर की बात प्रेजेंट में करनी हो तब आप would का यूज करेंगे। कैसे करेंगे वो जानने से पहले हम ये जान लेते हैं कि would का यूज हम कैसे कैसे सेंटेंसेस में करते हैं। तो सबसे पहले हम लोगों ने क्या जाना, पास्ट ऑफ will. Would जो होता है वो विल का पास्ट होता है, ये तो हम लोगों ने जान लिया। उसके बाद है निवेदन के लिए। अब निवेदन के लिए यानी कि रिक्वेस्ट के लिए हम could और may का भी तो यूज करते हैं, लेकिन would का भी यूज करते हैं। Would का यूज हम किसी भी सेंटेंस को बहुत ही पोलाइट करने के लिए यूज करते हैं, यानी कि सबसे हाई पॉसिबिलिटी होता है would का, उसके बाद होता है could का, देन होता है may का। तो आपको कंफ्यूजन नहीं होता है। अगर आपको अपने सेंटेंस में बहुत ही ज्यादा पोलाइट शो करना हो तो आप would का यूज कीजिएगा। जैसे कि मान लीजिए मैं बोल रही हूँ कृपया आप दरवाजा बंद करोगे, आप किसी से बोल रहे हो ना कृपया आप दरवाजा बंद करोगे, बहुत ही आपके सेंटेंस में पोलाइट शो कर रहा, तो आप बोलोगे would you please close the door, यानी कि आप जो would use किए ना वो सेंटेंस को बहुत पोलाइट शो करने के लिए किए। तो निवेदन करने के लिए हम यूज कर सकते हैं would का, could का और may का भी यूज कर सकते हैं, लेकिन ज्यादा पोलाइट के लिए हम would का यूज करेंगे। अब चॉइस के लिए, इसे चॉइस के लिए हम कैसे यूज करते हैं थोड़ा और गहराई से जानते हैं। जो would है ना उसका हम प्रेफरेंस चॉइस के लिए यूज करते हैं। तुम मेरी मदद करना पसंद करोगे, तो हम पसंद करोगे बोल दिया ना कि अब उसकी मर्जी है कि वो मेरी मदद करना चाहे या ना चाहे, लेकिन मैंने उससे पूछा कि आप मेरी मदद करना पसंद करोगे, उसकी चॉइस मैंने पूछी, तो उसमें हम would का यूज करेंगे, बोलेंगे would you like to help me, would you like to help me, मतलब क्या आप मेरी मदद करना पसंद करोगे, आप यहाँ बैठना पसंद करोगे। ये भी आप उन, उनकी चॉइस पूछ रहे हैं ना, अब उनकी मर्जी वहां बैठे या ना बैठे, आप बस उनकी मर्जी पूछ लिए ना कि आप यहाँ बैठना पसंद करोगे, तो हम बोलेंगे would you like to sit here. इसी तरह से आप कॉफी लेना पसंद करोगे, would you like to coffee.
तो इसी तरह से आप अगर किसी को चॉइस पूछो ना तो आप would का यूज कर सकते हैं। अब जो would है ना, would का यूज हम पास्ट हैबिट के लिए भी करते हैं। अब आप बोलेंगे पास्ट हैबिट के लिए तो हम यूज टू का भी यूज करते हैं, लेकिन पास्ट हैबिट के लिए आप यूज टू का भी यूज कर सकते हैं प्लस would का भी यूज कर सकते हैं, दोनों का यूज हम कर सकते हैं। पास्ट हैबिट मतलब कोई काम आप हैबिट के तौर पे करते थे, बार बार करते थे अपनी हैबिट को शो करने के लिए, तो वैसे सेंटेंस में आपको यूज टू का भी यूज कर सकते हैं या फिर would का भी यूज कर सकते हैं। जैसे कि हमारा सेंटेंस है, जब वहां था वह मुझसे बात करता था। When he was here he would talk to me. When he was here he would talk to me, मतलब जब वो यहाँ था वह मुझसे बात करता था। मैं अपने बचपन में क्रिकेट खेला करता था, मतलब बचपन में मैं हैबिट के तौर पे क्रिकेट खेला करता था, मतलब पास्ट में बार बार वो काम करने को शो कर रहा है। तो इसमें हम would का यूज करेंगे। I would play cricket in my childhood, I would play cricket in my childhood. तब इसमें जो would है ना, इसकी जगह आप यूज्ड टू का भी यूज कर देंगे तो आपका सेंटेंस रॉन्ग नहीं होगा, आपका सेंटेंस फिर भी राइट होगा। तो आप समझ गए would का यूज हम कैसे कर सकते हैं। एक तो सबसे पहले विल का पास्ट होता है would, इसमें कंफ्यूज नहीं होना है। सेकंड, जब आप किसी को निवेदन करोगे, रिक्वेस्ट करोगे, तब आप would का यूज कर सकते हैं। किसी के चॉइस पूछने के लिए आप would का यूज कर सकते हैं और किसी पास्ट हैबिट को शो करने के लिए भी आप would का यूज कर सकते हैं। अब ये हमारा would be कर रहा होगा या हो रहा होगा। जैसे कि हम अक्सर बोलते हैं ना, वह स्कूल जा रहा होगा, हम प्रेजेंट में बोल रहे हैं, प्रेजेंट में कि वो फ्यूचर में स्कूल जा रहा होगा। मैंने काफी सारी वीडियो में would के बारे में आपको बहुत ही क्लियर तरीके से बताया है। Would be का यूज हम कब करते हैं, जब हम प्रेजेंट में कोई बात करते हैं कि फ्यूचर में वो कर रहा होगा, यानी कि मैं अभी बोल रही हूँ कि वो स्कूल जा रहा होगा, तो उस वाले सेंस में आपको would be का यूज करना है। वह स्कूल जा रहा होगा, अब जिस वक्त ये बोल रहे हो ना उस वक्त वो जा रहा होगा, फ्यूचर में जा रहा होगा, तो he would be going to school, he would be going to school. वह खेल रहा होगा, जिस वक्त आप बोल रहे हो वो खेल रहा होगा, फ्यूचर में खेल रहा होगा, तो he would be playing, he would be playing. वह सो रही होगी, she would be sleeping. तो would be का यूज कब करना है, प्रेजेंट, जब आप कोई बात प्रेजेंट में बोल रहे कि फ्यूचर में वो काम कर रहा होगा या हो रहा होगा, तब आपको would be का यूज करना है। अब है हमारा would have, चुका होगा, पापा आ चुके होंगे, पापा would have come, मतलब देखिए होगा, इससे होगा मतलब समझ में आ रहा है कि ये पास्ट की बात कर रहे हैं, लेकिन आप अभी प्रेजेंट में बोल रहे हैं ना कि पापा आ चुके होंगे, मतलब आप प्रेजेंट में बोल रहे हैं कि पापा आ चुके होंगे। अगर चुका होगा, चुकी होगी सेंटेंस में आए तो आप would have का यूज कीजिएगा। लेकिन आपको कैसे पहचानना होगा कि ये हम कब की बात करें, तो आपको सेंटेंस को ध्यान से देखना होगा। हम सेंटेंस क्या बोल रहे हैं, पापा आ चुके होंगे, हम प्रेजेंट में बोल रहे हैं ना कि पापा आ चुके होंगे, तब हम इसमें would have come का यूज करेंगे, पापा would have come. वह खेल चुका होगा, he would have played, he would have played मतलब वह खेल चुका होगा।
वह जा चुकी होगी, should she would have gone. Would have का यूज कब करना आपको समझ में आ गया, जब कोई काम आपको करना पड़ता होगा। ये भी मैंने आपको बहुत अच्छे से समझाया। जैसे कि हमारा एग्जाम्पल है, राम को खाना बनाना पड़ता होगा। मान लीजिए आपके फ्रेंड का नाम राम है, आप राम के घर गए, राम इस वक्त जब आप उसके घर पहुंचे तो आपने देखा कि राम खाना बना रहा है, तो आपने अपने मन में कल्पना की कि शायद राम को डेली खाना बनाना होगा, डेली खाना बनाना पड़ता होगा, मतलब डेली बेसिस पे वो काम करना पड़ता होगा। तब इसमें आपको would have का यूज करना है। आप श्योर नहीं है, आपको पक्का यकीन नहीं है कि वो खाना रोज बनाता है, बस आप अपनी प्रतिक्रिया के हिसाब से, अपनी कल्पना के हिसाब से बोल रहे हैं कि उसे खाना बनाना पड़ता होगा। खुद से सोचो ना कि वो काम उसको करना पड़ता होगा, उसको पढ़ना पड़ता होगा। तो इस वाले सेंस में आपको would have का यूज करना है, बिल्कुल नहीं हिचकिचाना है, आपको would have का यूज करना है। जैसे Ram would have to cook the food, मतलब राम को खाना बनाना पड़ता होगा, राम को पढ़ाना पड़ता होगा। जैसे आप राम के घर गए तो राम पढ़ा रहा है, लेकिन वो हमेशा पढ़ाता है ये आपको यकीन नहीं है। आपने एक बार देखा और अपने मन में प्रतिक्रिया बना ली कि वह हमेशा पढ़ाता होगा। तो इस वाले सेंस में आपको would have का यूज करना है। Ram would have to teach, Ram को पढ़ाना पड़ता होगा। तो would have का यूज कब करेंगे आपको समझ में आ गया। अब आगे देखते हैं। अब है हमारा would have had to. अब पहले हम लोगों ने देखा would have to पड़ता होगा। अब जब इसके पास्ट की बात करेंगे ना, तब हम यूज करेंगे would have had to. पड़ी होगी, उसे वो काम करनी पड़ी होगी। अब इसमें था मैंने यूज नहीं किया तो इसका मतलब ये नहीं कि ये पास्ट नहीं है, ये भी पास्ट है। हम क्या बोल रहे हैं, वो उसको काम करनी पड़ी होगी, पड़ता होगा हम नहीं बोल रहे, पड़ी होगी, मजबूरी में ही करनी पड़ी लेकिन वो कर, करनी पड़ी होगी। तो जब आप प्रेजेंट की बात करेंगे कि उसे वह काम करना पड़ता होगा, तब आपको, आपको would have का यूज करना है। जब आपको पास्ट की बात करनी हो कि पड़ी होगी, उसको वह काम करनी पड़ी होगी, तब आप would have had to का यूज करेंगे। जैसे उसे स्कूल जाना पड़ा होगा, पढ़ता होगा नहीं बोल रहे, हम लोगों ने बोला उसे स्कूल जाना पड़ा होगा, मजबूरी में वो नहीं जाना चाहता था फिर भी उसको मजबूरी में जाना पड़ा होगा, तो हम बोलेंगे he would have had to go to school, he would have had to go to school, मतलब उसे स्कूल जाना पड़ा होगा। तो गाइज इसी के साथ would के बारे में भी हम लोगों ने जान लिया, should के बारे में भी जान लिया, दो modal verb हमारे क्लियर हो गए बेसिक से एडवांस तक। अब आते हैं नेक्स्ट modal verb में। अब हम बात करेंगे modal verb can की। can के बारे में जानना है तो उससे एडवांस तक तो सीखने पड़ेंगे। Can, can be, can have, can have to, can have been, can have had, can have had to, इन सब के बारे में हम लोग जानेंगे। तो एक एक करके जानते हैं। सबसे पहले can को जानेंगे। Can जो होता है ना वो एबिलिटी शो करता है, किसी की योग्यता, शक्ति, समर्थता, कार्य करने की क्षमता या कार्य ना करने की क्षमता।
एबिलिटी किसी को शो करता है ना उसमें can, मतलब वो काम वो कर भी सकता है, नहीं भी कर सकता, उसकी वो काम करने की उसकी एबिलिटी हो भी सकती है, नहीं भी हो सकती, तो उसमें आपको can का यूज करना है। जैसे कि हमारा एग्जाम्पल है, मैं पढ़ सकता हूँ, मतलब मेरी पढ़ने की एबिलिटी है, मैं पढ़ सकता हूँ, तो बोलेंगे I can read, I can read, मैं पढ़ सकता हूँ। अगर मैं बोलूँ तुम नहीं पढ़ सकते, मतलब तुम्हारी पढ़ने की एबिलिटी नहीं है, तो हम बोलेंगे you can not read, you can not read मतलब तुम नहीं पढ़ सकते, तुम्हारी पढ़ने की एबिलिटी नहीं है। तुम यह कर सकते हो, ये तुम्हारी एबिलिटी है कि तुम वो कर सकते हो, तो बोलेंगे you can do it, you can do it. तो can क्या था आपको समझ में आया? अब बात करते हैं can be की। Can be में क्या होता है, जैसे कि राहुल घर पर हो सकता है, तो Rahul can be at home, वो अभी घर पे होगा, उसकी जो संभावना है ना वो है कि राहुल अभी घर पर हो सकता है, तो बोलेंगे Rahul can be at home. पापा ऑफिस में हो सकते हैं, पापा can be in office, मतलब पापा ऑफिस में हो सकते हैं, पापा ऑफिस में नहीं हो सकते हैं, तो पापा can not be in office, पापा can not be in office. Can have been, can have been का जनरली हम अपने डेली यूज सेंटेंसेस में यूज नहीं करते, बल्कि हम यूज करते हैं कांट have been का। Can have been का यूज ज्यादा नहीं करके हम कांट have been का ज्यादा यूज करते हैं। जैसे कि हम बोले Rahul can't have been hungry as he had already had food a little while ago, मतलब राहुल अभी भूखा नहीं हो सकता क्योंकि उसने थोड़े समय पहले ही खाना खाया था। मान लीजिए आप और आपके फ्रेंड, आपका फ्रेंड का नाम है राहुल, आप और आपका फ्रेंड कहीं रेस्टोरेंट में खाने के लिए गए, आप और आपके फ्रेंड ने बहुत खाना खाया, इतना खाना खाया कि अब पानी पीने तक की जगह नहीं है, एकदम पेट फुल हो गया, बिल्कुल जगह नहीं है, पानी तक की जगह नहीं है। तीसरा आदमी आके आपको बोल रहा है कि तुम्हारा जो दोस्त है ना राहुल, उसे भूख लगी है, तो उस समय आप क्या बोलोगे, ऐसा हो ही नहीं सकता, अभी तो राहुल ने खाना खाया, उसे भूख लग ही नहीं सकती, उसकी संभावना नहीं है खाने की क्योंकि उसने अभी तो खाया। इस वाले सेंस में आपको कांट have been का यूज करना, मतलब उसकी संभावना नहीं है कि वो अभी खा सकता है, उसने अभी मेरे साथ खाना खाया। जब आपको संभावना नहीं होगी कि वो ये काम नहीं कर सकता, तो इस वाले सेंस में आप कांट have been का यूज कर सकते हैं। अब है can have, कोई चीज किसी के पास हो सकती है, मतलब प्रेजेंट में कोई चीज किसी के पास हो सकती है। जैसे उसके पास एक कार हो सकती है, प्रेजेंट में उसके पास एक कार हो सकती है, तो क्या बोलेंगे, he can have a car, he can have a car, मतलब उसके पास एक कार हो सकती है। अगर हम बोले he can have a mobile, मतलब उसके पास एक मोबाइल हो सकती है। He can have a bike, उसके पास एक बाइक हो सकती है। He can have a pen, उसके पास एक कलम हो सकती है। मतलब पास होने की बात करें ना, प्रेजेंट में पास होने की बात करेंगे तो उसमें हम can have का यूज कर सकते हैं। अब आगे देखते हैं, अब है हमारा can have had. अभी हम लोगों ने can have का यूज देखा ना, प्रेजेंट की बात करें ना कि कोई वस्तु आपके पास हो सकती है, लेकिन जब हम पास्ट की बात करेंगे कि उसके पास एक कार हो सकती थी, हो सकती थी, अभी है नहीं लेकिन हो सकती थी, पास्ट में हो सकती थी, तो बोलेंगे he can have had a car. जब हम प्रेजेंट की बात करेंगे तो he can have a car बोलेंगे, लेकिन जब हम पास्ट की बात करेंगे तो he he can have had a car बोलेंगे। क्लियर? जैसे he can have had a bike, उसके पास एक बाइक हो सकती थी। He can have had a book, उसके पास एक किताब हो सकती थी। मतलब जब आपको पास्ट में बोलना हो ना कि उसके पास वो चीज हो सकती थी, तब आप can have had का यूज करेंगे। अब है हमारा can have to, मतलब कोई काम करना पड़ सकता है। अब हम लोगों ने जो वुड में देखा पड़ता होगा हम लोग बोल रहे थे ना, लेकिन आप आपको ये मत सोचिएगा कि इसमें भी पढ़ सकता है उसमें भी पढ़ सकता है, ऐसा नहीं। आपको सेंटेंस देखना होगा कि आपको सेंटेंस पहचाननी होगी कि आप कैसे सेंटेंस बोल रहे हैं। वुड में हम लोगों ने बोला था उसे वो काम करना पड़ता होगा, लेकिन इसमें हम लोगों ने क्या बोला, उसके पास पैसे देने पड़ सकते थे, यानी कि उसको वो काम करना पड़ सकता था, पड़ा होगा नहीं बोल रहे, पड़ सकता था बोल रहे। क्लियर? तो आपको सेंटेंस देख के आपको समझना है। जैसे आपको पैसे देने पड़ सकते, इसकी भी एक एग्जांपल्स मैं देती हूँ। जैसे मान लीजिए आप और आपके बहुत सारे फ्रेंड एक रेस्टोरेंट में खाने के लिए गए, आप सारे फ्रेंड्स बहुत खाना खाए। अब खाना खाने के बाद जब बारी आई पैसे देने की, तो आपके पास जो पैसे है वो कम पड़ रहे हैं। तो आपके जो बेस्ट फ्रेंड है, जो आपके जिगरी दोस्त है, आप उससे बोल रहे हैं कि भाई मेरे पास पैसे कम पड़ रहे हैं, तुम्हें भी पैसे देने पड़ सकते हैं। तो इस वाले सेंस में आपको can have to का यूज करना है, यानी कि उसे वो पैसे देने पड़ सकते हैं। तो बोलेंगे you can have to pay, you can have to pay, मतलब आपको पैसे देने पड़ सकते हैं। अगर आपको बोला आपको वहां जाना पड़ सकता है, मतलब कि कोई इमरजेंसी हो गई तो आपको वहां जाना पड़ सकता है, तो बोलेंगे you can have to go there, you can have to go there, मतलब आपको वहां जाना पड़ सकता है। अब can have had to, अभी जो हम लोगों ने देखा can have to को कि आपको वो काम करना पड़ सकता है, पास्ट में इसकी बात करेंगे तो हम यूज करेंगे can have had to, मतलब आपको कोई काम करना पड़ सकता था। जैसे आपको बिल भरना पड़ सकता था या फिर आपको पैसे देने पड़ सकते थे। मान लीजिए आप अपने फ्रेंड को बोले ना कि आपको देने पैसा देना पड़ सकता है, आपके पास पैसे कम नहीं हुए, आपने रेस्टोरेंट में बिल पे कर दिए, उसके बाद अपने फ्रेंड्स को बोले कि शायद अगर मेरे पास पैसे कम पड़ जाते तो आपको पैसे देने पड़ सकते थे। तब उस वाले सेंस में हम बोलेंगे you can have had to pay, you can have had to pay मतलब आपको बिल भरना पड़ सकता था, आपको वहां जाना पड़ सकता था। अगर आपको वहां, आपकी वहां जरूरत होती तो आपको जाना पड़ सकता था, अगर जरूरत नहीं है तो आपको नहीं जाते।
तो आपकी ज़रूरत होती तो आपको जाना पड़ सकता था, तो बोलेंगे you can have had to go there, you can have had to go there. तो can के जितने सारे यूजेस थे आपको क्लियर हो गए, can कैसे यूज करेंगे वो भी क्लियर हो गया। अब बारी आती है could की। अब could में हम जानेंगे could, could be, could have, could have to, could have been, could have had, could have had to. अब could के भी बेसिक से एडवांस तक जानते हैं, तो सबसे पहले हम लोग को could जानना होगा। तो could को जानते हैं। Could जब हमारा सेंटेंस पोलाइट हो, मैंने आपको would में ही बताया था, जब आप किसी से निवेदन करते हैं ना कि आप दरवाजा बंद करोगे, जब आपको एकदम पोलाइट शो करना होगा तब आप would का यूज कीजिएगा, लेकिन आपको थोड़ी मीडियम में would से कम पोलाइट शो करना होगा तो आप could का यूज कर सकते हैं। जैसे कृपया आप दरवाजा खोलेंगे, आप किसी से रिक्वेस्ट कर रहे हैं ना कि कृपया आप दरवाजा खोलेंगे, तब हम बोलेंगे could you open the door please. लेकिन अगर आपको अपने सेंटेंस में बहुत ही पोलाइट शो करना होगा तब आप could की जगह would का यूज कीजिएगा, इसमें आपको कंफ्यूज नहीं होना है। तो हम लोगों ने यह ज़्यादा पोलाइट शो नहीं किया, हम लोगों ने बोला कृपया आप दरवाजा खोलेंगे, could you open the door please. Could और would का यूज हम कैसे करेंगे आपको समझ में आ गया। कृपया आप यहाँ आएंगे, आप किसी से पूछ रहे हैं ना कृपया आप यहाँ आएंगे, तो बोलेंगे could you come here please, could you come here please, कृपया आप यहाँ आएंगे। Could का यूज हम पोलाइट रिक्वेस्ट के लिए भी कर सकते हैं, और भी है could का यूजेस, वो भी हम देखते हैं। किसी पॉसिबिलिटी, संभावना को शो करने के लिए भी could का यूज हो सकता है। वह कार बना सकता है। मान लीजिए आपका कोई फ्रेंड है, आप दोनों एक साथ स्कूल में पढ़ते थे, लेकिन जो आपका फ्रेंड है ना वो बहुत पढ़ाई में बहुत वीक था, वो पढ़ाई पे ध्यान नहीं देता था। तो एक बार ऐसा है कि उसके पेरेंट्स ने उसे बाहर ऑस्ट्रेलिया पढ़ने के लिए भेज दिया। अब जब वो ऑस्ट्रेलिया से पढ़कर यहाँ पर आया तो आपसे कोई थर्ड पर्सन, तीसरा आदमी आपसे आकर बोला कि तुम्हारा जो दोस्त था ना वो कार बना सकता है। तो आपने, तो आपके मन में ना पहले की प्रतिक्रिया आ गई कि वो तो पढ़ाई लिखाई करता नहीं था, तो वो कार कैसे बना सकता है। फिर आप ये भी सोच रहे शायद वो ऑस्ट्रेलिया से आया होगा पढ़कर तो वो कार बना सकता है। तो यहाँ पर संभावना आप शो कर रहे हैं ना कि शायद वो बना सकता है, आप हंड्रेड परसेंट श्योर नहीं है कि वो बनाएगा ही, आपने देखा नहीं है कि वो बनाया है, तो वो कार बना सकता है, ये पॉसिबिलिटी को शो कर रहा है, तो इसमें could का यूज कर सकते हैं। He could make a car, वह कार बना सकता है। वह आईएएस बन सकता है, मतलब उसकी संभावना है कि वह बन सकता है। तो Rahul could become an IAS, Rahul could become an IAS, Rahul IAS बन सकता है। अब could का यूज हम सका या पाया के लिए भी करते हैं, जैसे कि वह काम कर सका या फिर वह काम नहीं कर सका तब, जैसे कि मैं वहां नहीं जा पाया या फिर मैं वहां नहीं जा सका, तब हम बोल सकते हैं I could not go there, I could not go there मतलब मैं वहां नहीं जा पाया या फिर मैं वहां नहीं जा सका।
मैं यह नहीं कर सका, I could not do this. I could not do this मतलब मैं नहीं कर सका। तो जब आपके सेंटेंस में मैं यह नहीं कर सका या फिर मैं नहीं जा पाया, तब आप कुड का भी यूज कर सकते हैं। अब हमारा आता है could have. Could have का यूज हम पास्ट के लिए करते हैं, जैसे कि तुम मेरा इंतजार कर सकते थे, could have waited for me, मतलब तुम मेरा इंतजार कर सकते थे लेकिन वो किया नहीं। कर सकते थे, उसकी एबिलिटी थी इंतजार करने की, पर फिर भी वो मेरा इंतजार नहीं किया। तब आप बोलोगे you could have waited for me, मतलब तुम इंतजार कर सकते थे लेकिन तुम मेरे इंतजार नहीं किए। जैसे तुम वहां जा सकते थे, वो जा सकता था पर वह गया नहीं, तो तुम वहां जा सकते थे के लिए बोलेंगे you could have gone there, मतलब वहां जाने की उसकी एबिलिटी थी लेकिन फिर भी वह नहीं गया। He could have gone there. Could be, वह खतरनाक हो सकता है, इसे मत करो। मान लीजिए आप अपने फ्रेंड के घर गए, वहां पर आपने देखा कि कोई बच्चा चाकू से खेल रहा है। अब चाकू तो खतरनाक हो सकता है बच्चे के लिए, तो आप उस बच्चे को बोल रहे हो कि इससे मत खेलो बेटा, ये खतरनाक हो सकता है। और उसको समझाते हुए बोल रहे हो कि ये इससे मत खेलो, वो खतरनाक हो सकता है। तो इस वाले सेंस में हो सकता है वो खतरनाक, तब आप could be का यूज करेंगे। तो वह खतरनाक हो सकता है, इसे मत करो, तो बोलेंगे it could be risky, don't do it. यह खतरनाक हो सकता है, इसे मत करो। वह भी घर पर हो सकता था लेकिन वह नहीं था, तो हम बोलेंगे he could not be at home right now but he was not there. He could be at home right now but he was not there. वह अभी घर पर हो सकता था लेकिन वह नहीं था। जब आपको सेंटेंस में हो सकता था, आप जैसे कि वह खतरनाक हो सकता था, आप हंड्रेड परसेंट श्योर तो नहीं थे कि वह खतरनाक ही होगा, लेकिन आप अपने हिसाब से बोल रहे हैं कि वह खतरनाक हो सकता है, तब आप could be का यूज करेंगे। नेक्स्ट है हमारा could have to. Guys, can का यूज हम लोग ज्यादातर हाई पॉसिबिलिटी के लिए करते हैं, लेकिन जब हम कुड का यूज करते हैं तब हम लो पॉसिबिलिटी को शो करते हैं। इससे पहले हम लोगों ने can के बेसिक से एडवांस सारे यूजेस को देखा, उन सारे यूजेस को हम लोग हाई पॉसिबिलिटी को शो करते थे, लेकिन हम कुड के जो जो यूजेस सीख रहे हैं उसमें हम लो पॉसिबिलिटी को शो कर रहे हैं। जैसे कोई काम करना पड़ सकता है, उसको वो काम करना पड़ सकता है, तो लो पॉसिबिलिटी को शो कर रहा है। जैसे मुझे वहां जाना पड़ सकता है, मतलब जाना पड़ भी सकता है, नहीं भी, इसकी हंड्रेड परसेंट श्योर नहीं है कि वो जाना पड़ सकता है, तो बोलेंगे I could have to go there. जब आपकी लो पॉसिबिलिटी शो करेगी ना कि वहां आपको जाना पड़ सकता है, तब आपको वहां पर could have to का यूज करना है। जैसे मुझे यहाँ आना पड़ सकता है तो बोलेंगे I could have to come here, मुझे यहाँ आना पड़ सकता है, I could have to come here. Low possibility को शो करने के लिए कुड का यूज करेंगे। जब इसी सेंटेंस को कि तुम्हें वहां जाना पड़ सकता है, जब हाई पॉसिबिलिटी को शो करेंगे तो कुड की जगह आप can का यूज कीजिएगा। क्लियर? तो can और कुड में आपको कंफ्यूजन नहीं होना, आपको अपनी सेंटेंस को देखना है कि आपके सेंटेंस कौन सी पॉसिबिलिटी को शो करे, हाई पॉसिबिलिटी को शो करे या फिर लो पॉसिबिलिटी को शो करे, उसके हिसाब से आप कैन और कुड का यूज कीजिएगा। अब है could have had to, कोई काम करना पड़ सकता था। इससे पहले हम लोगों ने करना पड़ सकता है सीखा, इसमें कोई काम करना पड़ सकता था, पास्ट सीख रहे हैं। जैसे मुझे वहां जाना पड़ सकता था, I could have had to go there, I could have had to go there, मतलब मुझे वहां जाना पड़ सकता था। इससे पहले हम लोगों ने मुझे वहां जाना पड़ सकता है हम लोग सीखे ना, प्रेजेंट सीखे, पास्ट सीख लिया। जैसे मुझे खाना बनाना पड़ सकता था तो बोलेंगे I could have had to cook the food, I could have had to cook the food, मतलब मुझे खाना बनाना पड़ सकता था। मतलब लो पॉसिबिलिटी शो कर रहा कि अब मुझे बनाना पड़ेगा ही या नहीं पड़ेगा, वो नहीं बताया, कि ये बताया है कि मुझे खाना बनाना पड़ सकता था। तो गाइस ये था कुड के बारे में। अब आप चार modal verbs को जान गए, should, would, can, could. Basic से एडवांस तक सारे यूजेस को आपने जान लिया। अगर आपको कोई दिक्कत होगा तो आप दोबारा वीडियो को देख सकते हैं, दोबारा आप समझ सकते हैं, क्योंकि modal verbs जो है ना हमारी डेली लाइफ में बहुत ही ज़्यादा यूज होते हैं, तो इसमें आपको बिल्कुल लापरवाही नहीं करनी है, इसे आपको सीखनी ही चाहिए। तो अब आते हैं may, might और must को समझते हैं। जैसे may का यूज पहले देखते हैं, टू आस्क और गिव परमिशन, किसी को परमिशन देने के लिए या फिर लेने के लिए। जैसे तुम अब जा सकते हो, ये आपके टीचर भी आपको ये बोल सकते हैं, आपके पेरेंट्स भी बोल सकते हैं, या फिर आप ऑफिस में काम करते हैं तो आपके बॉस भी बोल सकते हैं। आपके अगर पेरेंट्स बोलेंगे कि चलो तुम्हारी पढ़ाई होगी अब तुम जा सकते हो, टीचर बोलेंगे तुम्हारी क्लास खत्म हो गई अब तुम जा सकते हो, बॉस बोलेंगे कि तुम्हारा काम खत्म हो गया अब तुम जा सकते हो। तो तुम अब जा सकते हो तो हम बोलेंगे you may go now, you may go now. ये हमारे जो है ना 50% पॉसिबिलिटी को शो कर रहा कि तुम अब जा सकते हो। तो यहाँ पे हम लोग परमिशन लेने या देने के लिए may का यूज किए ना। अगर हम विश और प्रेयर में यूज करें तो कैसे करेंगे, जैसे हम अक्सर बोलते हैं ना आप लंबी उम्र जिए, तो हम बोलेंगे may you live long, may you live long. वो वहां गया होगा, तो जब हम इसमें वो वहां गया होगा हम बोलेंगे he would have gone there, he would have gone there. इसका मतलब होता है वो वहां गया होगा। Would का यूज हम पॉसिबिलिटी हाई करने के लिए करते हैं। जब वो वहां गया होगा, हाई पॉसिबिलिटी शो कर, आपका सेंटेंस में अगर हाई पॉसिबिलिटी शो करते हुए हो कि वो वहां गया होगा, तब आपको would have का यूज करना है। जब आपकी पॉसिबिलिटी 50%, हाफ पॉसिबिलिटी, 50-50% की पॉसिबिलिटी शो करे तो आप बोलिएगा he may have to gone there, मतलब वो वहां जा गया भी होगा या फिर नहीं गया होगा, आपको ये कंफर्मेशन नहीं है। जैसे उसके पास कार होगी, He may be have a car, he may be have a car, मतलब उसके पास कार हो भी सकती है, नहीं भी हो सकती। अगर हम इसमें हाई पॉसिबिलिटी की बात करेंगे कि हाँ हाँ उसके पास कार होगी, तो हम बोलेंगे he would have a car, he would have a car. जैसे तुम यह कर सकते हो, किसी के एबिलिटी बता रहे हैं ना, तुम ये कर सकते हो, you can do this, तुम यह कर सकते हो, हाँ तुम ये कर सकते हो, तो बोलेंगे you may do this, you may do this. तो ये जो मे है ना, इसका यूज हम सारे modal verbs could, would, should या फिर उसके जितने भी यूजेस बेसिक से एडवांस तक जितने भी थे ना, सबके साथ आप मे का यूज कर सकते हैं। पॉसिबिलिटी लो या हाई करने के लिए आप मे का यूज कर सकते हैं। अब है हमारा might, तुम यह कर सकते हो, हम बोल रहे तुम ये कर सकते हो, एबिलिटी शो कर रहे हैं, तो एबिलिटी शो करने के लिए हम लोगों ने देखा can का यूज हम लोग करते हैं, you can do this. Ability किसी की बता रहे हैं, की क्षमता बता रहे हैं कि तुम ये कर सकते हो। लेकिन जब ये फिफ्टी फिफ्टी बोलेंगे ना, हाँ तुम ये कर सकते हो, तब बोलेंगे you may do this, you may do this. आपकी जो पॉसिबिलिटी एकदम लो पॉसिबिलिटी है कि तुम कर सकते हो, बहुत मतलब लो पॉसिबिलिटी, आपके सेंटेंस जो है बहुत लो पॉसिबिलिटी शो करते हुए है ना, तब आप बोलेंगे you might do this, you might do this. मतलब आपके सेंटेंस को देखना होगा कि आप कितनी पॉसिबिलिटी की बात कर रहे हैं, हाई की बात कर रहे हैं या लो की बात कर रहे हैं। तो समझ में आ गया might का यूज कब करेंगे, पॉसिबिलिटी को लो करने के लिए। Might का भी यूज आप सारे modal verbs के साथ कर सकते हैं पॉसिबिलिटी को लेस में करने के लिए। क्लियर? अब आगे देखते हैं। अब है हमारा यूज ऑफ must. Must का यूज कब करेंगे, तुम यह कर सकते हो, एबिलिटी शो करा तो बोलेंगे you can do this, you can do this. अगर हमें फिफ्टी फिफ्टी परसेंट बोलना कि हाँ तुम कर सकते हो, you may do this. अगर लो पॉसिबिलिटी शो करना कि तुम कर सकते हो, मतलब लो पॉसिबिलिटी की बात कर रहे हैं, तो हम बोलेंगे you might do this, you might do this. अगर आपको बोलना कि must का यूज हम हंड्रेड परसेंट पॉसिबिलिटी शो करते हैं कि हाँ पक्का तुम इसे कर सकते हो, जरूर तुम इसे कर सकते हो, ये हाई पॉसिबिलिटी को शो कर रहा है, you must do this, मतलब तुम पक्का यह कर सकते हो। तो मे का यूज हम करेंगे जब आपके सेंटेंस फिफ्टी परसेंट की पॉसिबिलिटी शो कर रहा। Might का यूज करेंगे जब आपका सेंटेंस थर्टी ट्वेंटी परसेंट की पॉसिबिलिटी शो कर रहा। और must का यूज करेंगे जब आपका सेंटेंस हंड्रेड परसेंट कि पक्का वह जा सकता है, पक्का वह आ सकता है, जरूर वह काम कर सकता है, हाई पॉसिबिलिटी शो कर रहा है, तब आप must का यूज कीजिएगा। तो इसी के साथ हम लोगों ने एक ही वीडियो में सारे modal verbs को कवर कर लिया। अब आप मुझे कमेंट बॉक्स में बताएं कि आपको सारे modal verbs समझ में आए, आपको कितने अच्छे से समझ में आए। अब आपको कितने अच्छे से समझ में आए ये जानने के लिए एक सेंटेंस आपको होमवर्क के लिए दे रही हूँ।
जैसे आपका होमवर्क है, उसे स्कूल जाना पड़ता होगा। इस सेंटेंस में किस modal verb का यूज होगा वो आपको पहचानना है। आपने पूरा वीडियो देखा होगा, आपको अच्छे से क्लियर हो गया होगा। अगर नहीं हुआ तो आप दोबारा देखिए। आपको ये मॉडल जो modal verbs होता है ना, बहुत इंपॉर्टेंट होते हैं, आपको सीखना जरूरी होता है, तो आप अच्छे से सीखिए। और इसका जो आंसर है ना, मुझे कमेंट बॉक्स में बताइए, फिर मैं बताऊंगी कि आपका आंसर राइट है या रॉन्ग है। वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करें और उन लोगों तक ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें जो english सीखना चाहते हैं। अगर वीडियो पे नए हैं तो वीडियो को सब्सक्राइब कर बेल आइकन जरूर क्लिक कीजिएगा, ताकि जब भी मैं वीडियो अपलोड करूं आप तक नोटिफिकेशन मिलती रहे। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए कीप लर्निंग।